ऐसी पत्रकार का पक्ष ले रहे हो जो गुजरात जहरीली शराब में ये नहीं पूछती कि जिस गांधी और पटेल का गुजरात विश्व में विख्यात है, उस जहां शराबबंदी है वहां अहमदाबाद से शराब बनाने का केमिकल कैसे लाया गया, बच्चों का तस्करी करने वाला भाजपा का नेता कैसे होता है, भारत की खुफिया जानकारी देने वाला भारतीय जनता पार्टी का नेता कैसे होता है। अडानी के पोर्ट पर बार बार ड्रग्स का रैकेट पकड़ा गया। अंजना ओम कश्यप का एक डिबेट बता दो। क्या होता है भैया, आप देश की बेइज्जती करो, आप देश बेच दो, देश बेचने वालों के साथ मुजरा गाओ और हम आपकी बेइज्जती भी ना करें। प्रधानमंत्री जी वादा तेरा वादा, तेरे वादे पे पूरा देश मारा गया, तब आपकी अंजना दीदी कहाँ तथैया कर रही होती है, तो आप नहीं पूछते अंजना दीदी से। समझिए, ये सारा जो मोदी सरकार की नाकामी है, भाजपा के लोग और मीडिया वाले जिस तरीके से विधवा विलाप कर रहे, ये उस समय चुप होते हैं जब महाराष्ट्र में एक चुनी हुई सरकार को ईडी, इनकम टैक्स, सीबीआई के सहयोग से एकनाथ शिंदे और भावना गवली के नेतृत्व में जिस तरीके से डर और भय और खौफ में सरकार को गिरा दी गई और अलोकतांत्रिक तरीके से, आज वही ED, CBI, income tax Eknath Shinde पर कार्रवाई नहीं कर रही है, आज उसी भावना गवली पर कार्रवाई नहीं हो रही है। आज वही महाराष्ट्र से जो कभी शिवसेना और कांग्रेस में रहते हुए नारायण राणे पर कार्रवाई होती थी, वही ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स जब bjp में वो आ गए, क्लीन चिट उनको भाजपा वॉशिंग पाउडर से साफ नहला दिया गया, तो भाजपा सरकार में केंद्र में मंत्री हैं, तब नहीं बात होती। ये करते क्या, अभी बिहार में धरना करेंगे, सब जिला में तो हल्ला करेंगे, अंजना ओम कश्यप को नाचते गाते आपने देखा होगा, उनका स्वागत बिहार का तरीका देखा होगा। तो श्रीलंका जैसी जो स्वागत हुई है,
इसको तरीका बोलते हैं। किसी का बेइज्जती करना तरीका होता है।
क्या होता है भैया, आप देश की बेइज्जती करो, आप देश बेच दो, देश बेचने वालों के साथ मुजरा गाओ और हम आपकी बेइज्जती भी ना करें। आप पूतना की तरह हैं, हैं?
तो सरकार तो नीतीश ने गिराई थी ना, तो अंजना ओम कश्यप की क्यों बेइज्जती?
आप नहीं नहीं, आप पूतना की तरह, अरे सुन नहीं रहे, आप लोग पूतना की तरह जहरीली दूध पिलाते रहो और हम भगवान श्री कृष्ण की तरह आपका वध भी ना करें। ये किसने कह दिया भाई? ये हमने भगवान श्री कृष्ण से सीखा है। वो बिहार की धरती है भैया, अच्छे और बुरे का विरोध करना।
ये कहिए ना लालू जी से सीखा है, आप उसके पक्षधर है ना।
अरे सुन न लीजिए, पेट में बड़ी दर्द हो रहा, बहुत ज़्यादा दर्द आपको हो रहा है और किसी को नहीं। आप तो ऐसे बौखलाए हुए हैं जैसे कुत्ते के पिछवाड़े पर किसी ने मिट्टी का तेल डाल दिया हो और वो उछलने लगता है। किसी ने आपके सांप के बिल में गर्म पानी डाल दिया हो और सांप बिलबिला जाता है। काहे बिलबिला रहे हो आप? आप उस समय मध्य प्रदेश में कहाँ थे भैया जब चुनी हुई सरकार को गिरा दी गई?
तो अंजना की क्यों बेइज्जती कर रहे हैं आप लोग?
नहीं नहीं, अरे हैं?
अंजना, अंजना की क्यों बेइज्जती कर रहे हैं आप लोग?
तो कर्नाटक के समय रिपोर्टिंग करने क्यों नहीं गई थी बेंगलोर? मध्य प्रदेश के समय भोपाल क्यों नहीं गई? महाराष्ट्र के समय में बॉम्बे में जाके करती?
बिहार नजदीक था।
अरे भैया सुन तो लो, अंजना ओम कश्यप के पति को सीबीसी में चेयरमैन बनाया गया था, आपको भी पता है, और क्यों बनाया गया था, उनके पति का कारोबार का भी आपको पता है। आप अंजना ओम कश्यप से पूछिए कि रोजगार सृजन की बात modi सरकार नहीं करती है। आठ साल हो गए, modi जी का वादा था हर साल दो करोड़ युवाओं को रोजगार देंगे। देश का युवा भविष्य होता है, युवाओं का भविष्य 2018 में जो वैकेंसियां निकली थी उसके खिलाफ आज भी देश का युवा कोर्टों के चक्कर काट रहा है, उस पर रिबेट नहीं चलाएगी। आप पूछिए अंजना ओम कश्यप से, देश की सबसे बड़ी चैनल है और सबसे बड़े पत्रकार हैं, क्यों ना करें, क्यों ना उनका विरोध करें। वही भाज, अरे सुन तो लो भैया, उस समय विरोध
तो विरोध करने का तरीका होता है ना।
एक महिला का अपमान कर रहे हैं आप।
करें क्या है?
महिला का अपमान कर रहे हैं।
पूतना कौन थी भैया? पूतना कौन थी? महिला ही थी ना। तो क्या हुआ समझिए, ये अरे ये महिला बन के नहीं गई थी, वो पूतना की तरह गई थी।
नहीं, सरकार तो नीतीश ने गिराई आपकी।
बिहार के जो कृष्ण की तरह लोगों ने उनका विरोध किया। इसका मतलब आप कृष्ण का विरोध कर रहे हैं, आप लोग सब हिंदू विरोधी हैं, आप सब लोगों पर हिंदू विरोध का केस होना चाहिए।
एलिगेशन लगा रहे हैं आप।
हम नहीं लगा रहे, आप लोग कर रहे हैं। हमारा धर्म सिखाता है, सुनिए, हम रावण का पुतला इसलिए जलाते हैं, रावण का इसलिए वध किया गया कि रावण गलत था, ठीक है।
आपके हिसाब से पत्रकार रावण की तरह है, यही दर्शाना चाहते हैं?
आप लोग आतंकवादियों से भी गए गुजरे हो। आपने 2000 की जाली नोट छापने के बाद आपकी अंजना दीदी ने कोई डिबेट चलाया कि गुजरात के स्वामीनाथ मंदिर में 2000 नोट छापने की मशीन पकड़ी गई, 2000 का नोट पकड़ा गया, तो आपकी अंजना दीदी ने, आल आप अंजना दीदी के लाडले भाई ने, ए सुनो दलाली भरवाए, अरे दलाली भरवागिरी बंद करो।
आपकी दीदी होगी।
अडानी के पोर्ट पर बार बार ड्रग्स का रैकेट पकड़ा गया। अंजना ओम कश्यप का एक डिबेट बता दो। अंजना ओम कश्यप को पूछना चाहिए, पूछता है भारत, और अंजना ओम कश्यप, अर्नब गोस्वामी, रजत शर्मा जैसे पत्रकारों पर थूकता है भारत। पूछना चाहिए कि देश के युवाओं को क्या आप नशेड़ी बनाना चाहते हैं? आप नहीं सवाल पूछोगे। आपको पूछना चाहिए अंजना दीदी के आपको कि गुजरात में जहरीली शराब का मास्टरमाइंड कौन है? खुद प्रधानमंत्री के गृह जिले में अवैध कारोबार होता है गृह मंत्री।
सबसे पहली बात तो दीदी आप बोलिए मत, वो आपकी दीदी होगी, हम सब की नहीं।
अरे सुनिए, सुन लो, आपकी दीदी आप उछल रहे हो, उछल रहे हो, पक्ष ले रहे हो। अरे बेशर्मो, शर्म करो।
मैं पत्रकार का पक्ष ले रहा हूँ, गलत बोल रहे हैं आप?
उसी, उसी है सुनो, पत्रकार नहीं, आप एक, आप एक विषैले आतंकवादियों से भी ज्यादा खतरनाक एक ऐसी पत्रकार का पक्ष ले रहे हो जो गुजरात जहरीली शराब में यह नहीं पूछती कि जिस गांधी और पटेल का गुजरात विश्व में विख्यात है, उस जहां शराबबंदी है वहां अहमदाबाद से शराब बनाने का केमिकल कैसे लाया गया।
नहीं, एकदम गलत बोल रहे हैं आप।
आप नहीं सवाल पूछते कि जिन लोगों के सर से माँ बाप का साया गया है, जिन माँ बहनों का सुहाग उजर गया, जो बच्चे यतीम हो गए, जिनकी किडनियां फेल हो गई, जिनकी आंखें चली गई, इसका जवाबदेह आपकी अंजना दीदी है।
आपकी अंजना दीदी है।
दीदी आपकी होगी।
सुनो सुनो, फिर मैं क्या कह रहा हूं, तो बेशर्मो, आपके पुछवाड़े पर किसी ने मिट्टी का तेल छिड़क दिया कि कुत्ता कुत्ता भी बेवजह नहीं भौंकता, और आप जैसे पत्रकार भे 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 चौबीस घंटा भे भे करो वहां।
गलत बोल रहे हो दीदी
डिसाइड कर लो दीदी दोनों में से कौन से की है।
सुनो, दीदी तो उनकी ही है और हमारी तो दीदी है ही नहीं, हमारी तो अपनी बहन अपनी बहन घर पे दीदी नहीं होती।
आपकी क्या है? पर बिहार में नारे कुछ और लग रहे थे।
अरे सुन तो, अरे गो बैक के नारे तो लगने हैं। श्रीलंका जैसे हालात देश की हो गई है, कौन जवाबदेह है? प्रधानमंत्री के 18-18 घंटा काम करने की शैली, बैंकों को दिवालिया बना दिया, देश को खोखला कर दिया, देश परेशान है। प्रधानमंत्री कहते भाइयों बहनों, आजादी के 75 साल पूरे होने पर हर सत छर सत सर पे पक्का छत होगा, हर घर में नल होगा, हर नल में जल होगा, हर घर में एलईडी बल्ब होगा। प्रधानमंत्री जी वादा तेरा वादा, तेरे वादे पे पूरा देश मारा गया। तब आपकी अंजना दीदी कहाँ तथैया कर रही होती है, तो आप नहीं पूछते अंजना दीदी से। प्रधानमंत्री ने कहा था 2022 में किसानों की आय दुगुनी कर दी जाएगी, तब तथैया कहाँ कर रही थी आपका अंजना
अच्छा कर
तो कल पूछ रहे हैं नीतीश से सवाल,
दीदी? अरे सुन तो लो सवाल, इसको modi जी से पूछना चाहिए कि modi जी ये तो बीजे आप आज तक
लेकिन नीतीश से पूछ रहे हैं कल वो।
गद्दारी किसने की?
सुनिए, महाराष्ट्र में किसने की, कर्नाटक में किसने की, बताओ मध्य प्रदेश में किसने की?
बिहार में गद्दारी किसने की? सवाल किससे पूछा जाएगा?
अरे सुन लो आप, आप सुनो सुन लो, इतनी औकात नहीं है आप जैसे पत्रकारों की कि जो सवाल पूछे कि गद्दारी, सबसे बड़ा गद्दारी तो है देश बेचने वालों से।
सवाल किससे पूछा जाएगा? जिसने गद्दारी करी है।
जितना गोरे अंग्रेजों ने देश को नहीं लूटा, आप पत्रकारिता करते हैं बेशर्मो, शर्म आनी चाहिए। गोरे अंग्रेजों का बनाया हुआ पुल आज तक हावड़ा का पुल जिंदा है, अडिग है, लेकिन modi जी के यहाँ नर्मदा नहर परियोजना का उद्घाटन करते ही 24 घंटे में जैसे रुई का पुल चार पांच बूंदों में,
आपदा बता रहे हैं
बारिश में।
अरे बारिश के चार पांच आपने, अरे भैया चार आपने रुई का बनाया था,
modi जी की गलती है।
टेस्ट
आप लोगों की आप लोगों की नज़र भी तो लगी होगी।
क्या कहते थे प्रधान? सुने, अरे सुन तो लो, यही प्रधानमंत्री जी कहते थे भाइयों बहनों, दिल्ली में सत्ता में बैठा निकम्मा सा बॉर्डर पर सारे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स हथियार कहाँ से आते। अरे प्रधानमंत्री जी ये तो बताओ कि भाजपा का प्रदेश उपाध्यक्ष मेघालय का चकला घर कैसे चलाता है, उसके फार्म हाउस में 400 दारू की बोतलें कैसे आती है।
टोटका लगा आप लोगों का।
आप पूछो बच्चों का तस्करी करने वाला भाजपा का नेता कैसे होता है, भारत की खुफिया जानकारी देने वाला भारतीय जनता पार्टी का नेता कैसे होता है, भारत में कोकीन रखने वाला भाजपा का नेता कैसे होता है, अमरनाथ यात्रा में विघ्न डालने वाला भाजपा का नेता कैसे होता है। आप तो बताओ प्रधानमंत्री जी, आप इसका मतलब आपके स्पीच के हिसाब से आप निकम्मे हो, आप निठल्ले हो, आप कमजोर हो। इन्होंने तो अपने पिताजी को नहीं छोड़ा, कहते थे मेरे पिताजी ताई बेचते थे, माँ चौका बर्तन करती थी। अरे भैया, और आपको भीख मंगवाता था भरी जवानी में, हैं? आप बास को पकवान खिलाता था। मतलब इन अपने पिताजी को भी नहीं छोड़ा। जिस पिता से जन्म लिया, क्या कह रहे पिताजी ताई बेचते थे, चाय बेचते बेचते कभी उन्होंने देश बेच दी, आपने चर्चा नहीं की।
लेकिन कल बड़ी दुखी ही मीडिया सारी सदमे में थी।
ये विधवा विलाप कर रहे हैं, इनके समझो घर में कोई सदमा हो गया। ये महाराष्ट्र में नहीं भी दुखी थे, मध्य प्रदेश में दुखी नहीं थे, कर्नाटक में दुखी नहीं थे। इनका रोजगार का साधन था, इनके दो दो डिप्टी सीएम थे। बिहार के इशुओं पर आज जो गिरिराज सिंह भौंकता फिरता है, अलग अलग धार्मिक उन्माद फैलाने की कोशिश करता है, जिस शरीयत कानून की बात कहता है और जिस आदमी पर एलिगेशन लगाता है उसी के साथ बैठकर उसी के सहयोग से गिरिराज सिंह की औकात नहीं कि चुनाव लड़के जीत ले, वार्ड काउंसलर का चुनाव नहीं जीत सकता।
रविशंकर प्रसाद कह रहे अपमान क्या है?
अरे सुनिए ना,
बिहार की जनता का अपमान किया है आप लोगों ने?
कौन है रविशंकर प्रसाद? ये लोग खुदगर्ज लोग हैं, सत्ता के हवसी लोग हैं। रविशंकर प्रसाद, गिरिराज सिंह जैसे गिरे हुए दो कौड़ी के लोगों ने कभी जो बिहार आजादी से पहले 40 प्रतिशत चीनी उत्पादन करता था, पूरे देश में मिठास घोलता था, आज एक तो नीम ऊपर से करेला है। अरे सुन लीजिए ना, अरे सुने ना, सुनने में बेशर्मो, कितने साल बिहार में डबल इंजन की सरकार रही है, बोल तो लो। खाओ ना भारत माँ के मिट्टी की कसम, खाओ ना अपने धर्म शास्त्रों की कसम, खाओ अपने परिवार के लोगों की कसम, खाओ।
आप कसम खा के बताइए नीतीश के साथ है या विरोध में?
फिर मैं जो पूछ रहा हूँ उतना जवाब दो। ए दलाली भरवागिरी मत करो, मैंने जो पूछ रहा हूँ जवाब दो। आजादी के पहले, आजादी के पहले 40 प्रतिशत चीनी उत्पादन होता था, आज क्यों नहीं?